Hey guys, welcome to our YouTube channel ITI education. तो गाइस, आप सभी को पता होगा आज के डेट में Indian navy tradesman mate का एग्जामिनेशन डेट रिलीज कर दिया गया है और आप लोग का जो टेंटेटिव शेड्यूल है वो सत्ताईस जुलाई को पेपर होगा। तो गाइस, आप लोग सभी को पता होगा इससे पहले दो तीन नोटिस भी निकल चुका था, लेकिन वो कोविड की वजह से कैंसिल हो चुका था, लेकिन इस बार चांस है एग्जामिनेशन आपका हो जाने का, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आप लोग को दो बातें पे आप लोग को यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात बताऊँगा। यहाँ पे कि प्रीवियस ईयर कटअप किया गया था वो मैं आरटीआई के अनुसार बताऊंगा, और एग्जामिनेशन होने के बाद आप लोग का आ, कितने महीना में रिजल्ट आने को उम्मीद है, और ये मैं दोनों डाटा बताऊंगा। प्रीवियस बहाली के ऊपर मैं बताऊंगा, ठीक है। प्रीवियस जो बहाली आया था उसमें कितने दिनों के बाद यहाँ पे रिजल्ट जारी किया गया था। वीडियो को अंत तक देखिएगा, एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर जुड़ जाइएगा, कोई भी पीडीएफ के लिए Telegram से जुड़ जाइएगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आप लोग को कटअप दिखा देता हूँ, प्रीवियस ईयर कितना कटअप गया था आरटीआई के अनुसार। तो गाइस, प्रीवियस ईयर आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, आप लोग को पता होगा निगेटिव मार्किंग कोई भी नहीं होता है। यहाँ पे जो सौ नंबर का पेपर होता है, यहाँ पे आप लोग का जनरल का गया था सेवेंटी नाइन, ओबीसी का गया था सेवेंटी फाइव, एससी का गया था सिक्सटी एट, एसटी का गया था सिक्सटी फाइव और ईडब्ल्यूएस गया का गया था थर्टीन। तो ये है दो हज़ार पाँच आर टी आई एक्ट के तहत मांगा गया था सूचना कोई भी स्टूडेंट के द्वारा, उसके द्वारा ये इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराया गया था Indian Navy के द्वारा। तो ये है ऑफिशियल कटअप दो हज़ार उन्नीस का जो प्रीवियस बहाली आप लोग का आया था। अब चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ कि रिजल्ट कब तक आने का उम्मीद है, और मैं वो आपको ऑफिशियल डाटा बताऊँगा जो प्रीवियस बहाली में आपको देखने को मिला था। तो गाइस देख पा रहे होंगे ये दो हज़ार उन्नीस का ऑफिशियल पीडीएफ है रि, रि, रिजल्ट वाला। यहाँ पे देख पा रहे होंगे आप लोग का जो पेपर हुआ था तेरह, चौदह और इक्कीस अप्रैल को दो हज़ार उन्नीस में ऑनलाइन पेपर हुआ था। यहाँ पे देख पा रहे होंगे, फिर से मैं डेट रिपीट कर दो दे रहा हूँ, तेरह, चौदह और इक्कीस अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को। यहाँ पे रिजल्ट देख पा रहे होंगे, ये जितना भी आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे टोटल समथिंग पाँच सौ प्लस कैंडिडेट का यहाँ पे रिजल्ट इशू हुआ था प्रोविजनली के तौर पे। और ये जो डेट रिजल्ट पब्लिश किया था ये सत्ताईस अगस्त दो हज़ार उन्नीस के डेट में। तो आप लोग जोड़ लीजिए यहाँ से समथिंग आप लोग का यहाँ पे चार महीना लिया था Indian Navy ने रिजल्ट जारी करने में। तो ये प्रीवियस ईयर का आंकड़ा है। अब इस साल कितने महीने में जारी करेगा ये मुझे पता नहीं है, ठीक है। वो बोर्ड के द्वारा निर्धारित किया जाता है कब रिजल्ट रिलीज करना है। लेकिन प्रीवियस वाले जो अकॉर्डिंग बहाली जो निकला था, मैं उनके अनुसार यहाँ पे बताया हूँ कि प्रीवियस साल जो दो हज़ार उन्नीस में बहाली आया था उसमें आप लोग का यहाँ पे तीन से चार महीना इन्होंने समय लिया था रिजल्ट पब्लिश करने में, समथिंग चार महीना आप लोग का यहाँ पे समय लिया था। तो इस वीडियो में मैंने आप लोग को दोनों जानकारी दे दिया हूँ कि रिजल्ट कितने महीने में पब्लिश होता है प्रीवियस साल में, और कटअप मैंने बता दिया हूँ आरटीए के जो लगाया गया था उसके अनुसार। आने वाला समय में एक कटअप के ऊपर मैं वीडियो बना दूंगा, इस साल का दो हज़ार इक्कीस का ऑलरेडी बना हुआ है, लेकिन फिर से मैं एक बना दूंगा। तो चैनल के साथ जुड़ जाइएगा, चैनल को ज़रूर सपोर्ट कर दीजिएगा। आप लोग अपना सुझाव दे सकते हैं कमेंट बॉक्स में। धन्यवाद।